तो की हालचाल दोस्तों, मेरा नाम है सानू। कोटक महिंद्रा बैंक में Zero balance saving account कैसे ओपन करें ऑनलाइन घर बैठे बैठे अपने मोबाइल फोन से, इस Video में आपको complete process step by step दिखाने वाले हैं। दोस्तों अगर आप एक zero balance saving account open करना चाहते हैं तो आप जो है कोटक महिंद्रा बैंक में ओपन कर सकते हैं। जिसे आप इस अकाउंट को ओपन करेंगे तो इंस्टेंट आपको जो है account number, virtual debit card मिल जाएगा, जिसका यूज करके दोस्तों आप जो है गूगल पे, फोन पे बना सकते हैं। इसमें आपको मोबाइल बैंकिंग, नेट बैंकिंग का भी फैसिलिटी मिलता है और इसमें दोस्तों आपको जो है दो सौ पचास रुपया का कैशबैक भी मिलेगा। इसका केवाईसी भी वीडियो कॉल के जरिए कंप्लीट कर सकते हैं घर बैठे। आज की इस Video में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाले हैं कोटक महिंद्रा बैंक में zero balance saving account open करने का। अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो आप इस Video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बट दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बगल में एक बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर लीजिएगा और इस Video को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों कोटक महिंद्रा बैंक में zero balance saving account open करने के लिए Video के डिस्क्रिप्शन में आपको अकाउंट ओपन करने का लिंक मिल जाएगा, जिसे आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, जिस मोबाइल नंबर को आप जो है बैंक अकाउंट में लिंक करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहा है, इन दोनों ऑप्शन को आपको टिक कर देना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा ओपन नाउ का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा जिसको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है कि इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपके पास Aadhaar card, original PAN card होना चाहिए। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं प्रोसीड का, तो आपको क्या करना है, प्रोसीड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, जिसे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपसे बोला जा रहा है कि आपका आधार कार्ड का डिटेल्स का यूज करके इस अकाउंट को ओपन किया जाएगा। तो जिसके लिए आपको क्या करना है, एक ऑप्शन मिल रहा है एस का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है, यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डाल देना है। उसके बाद देख सकते हैं एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद टर्म्स कंडीशन आ जाएगा, नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन है कंटिन्यू का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो अब आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना है और एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है। उसके बाद एक ऑप्शन है, देख सकते हैं कंटिन्यू का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस है वह एड्रेस आ जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है कंटिन्यू का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपके आधार कार्ड से कुछ डिटेल्स ले लिया जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले अपना ऑक्यूपेशन को चूज कर लेना है, जैसे स्टूडेंट, सैलराइड, सेल्फ एम्प्लॉयड। तो यहाँ पर हम स्टूडेंट हैं तो हम जो है स्टूडेंट को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एनुअल इनकम चूज कर लेना है, आपका एनुअल इनकम कितना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस चूज कर लेना है, सिंगल है या फिर मैरिड है। उसके बाद यहाँ पर आपको फादर नेम डाल देना है, मदर नेम डाल देना है। उसके बाद देख सकते हैं आपके आधार कार्ड से आपका डेट ऑफ बर्थ और जेंडर ले लिया जाएगा। उसके बाद एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर नॉमिनी डिटेल्स ऐड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप नॉमिनी डिटेल्स को ऐड करना चाहते हैं तो आप जो है देख सकते हैं एस के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आप नॉमिनी डिटेल्स को बाद में ऐड करना चाहते हैं तो I will do it later वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हम जो है इसे सेलेक्ट कर लेते हैं, बाद में हम नॉमिनी डिटेल्स को ऐड करने वाले हैं। उसके बाद एक ऑप्शन है, देख सकते हैं, इस ऑप्शन के ऊपर आपको टिक करना है और एक ऑप्शन मिल रहा है कंटिन्यू का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जो आपने डिटेल्स दिया है देख सकते हैं सभी डिटेल्स आ जाएगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है, देख सकते हैं कंटिन्यू का, तो आपको क्या करना है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जिसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो है कुछ ऑप्शन मिलेगा जिसको आपको जो है टिक कर देना है। चलिए इसे हम टिक कर देते हैं और एक ऑप्शन है कंटिन्यू का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो है इसका टर्म्स कंडीशन को एग्री कर लेना है, जिसके लिए आप जो है इसे नीचे स्क्रॉल करेंगे। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल रहा है, तीनों को आपको जो है एक एक करके टिक कर देना है। उसके बाद एक ऑप्शन है एक्सेप्ट का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो है कम्युनिकेशन एड्रेस डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप जहाँ पर भी रहते हैं उस एड्रेस को यहाँ पर आपको डाल देना है, जैसे house number, locality, area, pin code डाल देना है। उसके बाद एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको टिक कर देना है। एक ऑप्शन है कंटिन्यू का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पर वीडियो केवाईसी के लिए आपको जो है एक्सेस देना होगा। यहाँ पर आपका जो है साथ ही साथ वीडियो केवाईसी भी कंप्लीट हो जाएगा, जिसके लिए आपको जो है कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे जो है परमिशन लिया जाएगा लोकेशन का, तो आपको जो है सिंपली अलाउ कर देना है।
जिसे आप अलाउ करेंगे। तो अब यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का फोटो क्लिक करके अपलोड करना होगा, जिसके लिए एक ऑप्शन है क्लिक फोटो का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और आपको जो है पैन कार्ड का फोटो अपलोड कर देना है। देख सकते हैं अपलोड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके। उसके बाद अब आपको अपना फोटो को क्लिक कर लेना है, जिसके लिए एक ऑप्शन है क्लिक फोटो का, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और आपको अपना एक फोटो अपलोड कर लेना है। फोटो अपलोड करने के बाद आपके पास जो है सिग्नेचर अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको जो है क्लिक फोटो वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और आपको जो है एक व्हाइट पेपर में सिग्नेचर करना है और उसका जो है फोटो क्लिक करके आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो केवाईसी के लिए कंप्लीट हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो है बैक वगैरह कुछ भी नहीं करना है, जस्ट आपका वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे आपसे जो है कुछ परमिशन लिया जाएगा अलाउ करने के लिए। तो आपको क्या करना है, click here to start your video KYC, इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद एक ऑप्शन है अलाउ का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप अलाउ करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो कॉल जो है कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे जो है कुछ डिटेल्स पूछा जाएगा, आपको अपना पैन कार्ड दिखाने के लिए बोला जाएगा। फिर आपका जो है वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर दिया जाएगा, यानी आपका जो है अकाउंट का फुल केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर अकाउंट नंबर, सीआरएन नंबर मिल जाएगा। जब दोस्तों आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा और दोस्तों सेम डे अगर आप इस अकाउंट में दस हजार रुपया डालते हैं तो दोस्तों आपको जो है अढ़ाई सौ रुपया का यानी दो सौ पचास रुपया का अमेजन का वाचर मिलेगा, जिसको दोस्तों आप जो है अमेजन में रिडीम करेंगे। फिर दोस्तों आप जो है रिचार्ज, बिल पेमेंट वगैरह शॉपिंग कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में एक बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आप लोग कुछ भी पूछना, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है नीचे में कमेंट कर सकते हैं, आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में।